गुरु हम सबको गढ़ते हैं, छिलते हैं और संवारते हैं। और ये हम लोग का मन थोड़ा रंगों में उलझ जाता है। दुनिया की चटक मटक रंग है और उन्हीं में हम लोग लुभा जाते हैं। देखो बढ़िया पंडाल बनाए हैं और लाइट वाले भाई साहब लोग कोई लाल और पीला और हरा सब प्रकार का रंग लगाए हैं, तो थोड़ा आँखों को अच्छा लगता है। तो आँखों का रंग अलग है, लेकिन कानों का रंग, कान का रंग कुछ दूसरा है और चाम का रंग कुछ दूसरा है और जीभ का रंग कुछ दूसरा है। तो सब अपना अपना रंग चाहते हैं। KABIR साहब ने कहा, रंग ही ते रंग उपजे, सब रंग देखा एक, और कौन रंग है जीव का, ताका करहु विवेक। ये सब अलग अलग रंग तो हैं, लेकिन इन सब रंगों को एक में मिला दिया जाए तो क्या होगा? सौ सौ ग्राम रंग लीजिए, सात प्रकार के रंग बांटा गया है। मुख्य तो तीन है, काला पीला नीला, तीन है। लेकिन और थोड़ा विश्लेषण कीजिए जो, अ, प्रिज्म से गुजार करके, तो सात रंग सतरंगा दिखता है। इंद्रधनुष सात रंग वाला होता है। तो वही सात प्रकार का रंग आप ले लीजिए, सौ सौ ग्राम सब, और सबको मिला दीजिए, और मिला करके थोड़ा फेंट दीजिए, तो क्या रंग बनेगा उसमें बताइए। हम लोग को पढ़ते थे तो बताते थे कि सब रंग को मिला दो तो सफ़ेद रंग हो जाएगा सब, वो सब सफ़ेद हो जाएगा। काला हो, लाल हो, नीला हो, पीला हो, सौ सौ ग्राम बराबर मात्रा सबको फेंट दीजिए, वो सफ़ेद हो जाएगा। एक प्रकाश रंग था, प्रिज्म से गुजारे तो सात रंग हो गया, और सातों को फिर से एक में मिला दीजिए तो क्या हो गया, सफ़ेद हो गया। ऐसे ही सभी रंगों को ज्ञान करने वाला ये चेतन जीव है। चेतन जीव न होता तो इन रंगों की पहचान कौन करता? सब रंगों की पहचान करने वाला चेतन जीव है। हम सबको जाने, सब रंगों को जाने, खाली चेतन आत्मा भर को नहीं जाने। तो सब रंग का जानना बेकार हो गया। अपने को भी जानना चाहिए। KABIR साहब ने बड़ा सुंदर प्रश्न किया है जड़ चेतन के विषय में कि देखो, रंग से रंग, एक रंग को दूसरे रंग से मिला दीजिए तो तीसरा रंग तैयार हो जाता है। लाल को और नीला को मिला दीजिए तो वो काला हो जाता है, काला रंग नया उत्पन्न हो गया। तो बहुत से भौतिकवादी लोग कहते हैं कि जीव कुछ थोड़े हैं, आत्मा कुछ थोड़े हैं, वो जड़ तत्वों का मिश्रण हो गया।
और मिश्रण से वो जीव पैदा हो गया, ऐसा कहते हैं। KABIR साहब ने उसको ठीक से पकड़ा और कहा कि देखो, तुम कहते रंगों का जो बताते हो कि दो रंग मिला दो तो तीसरा रंग पैदा हो जाता है, तो रंग से रंग ही तो बना ना, जड़ से जड़ ही तो बना ना, चेतन तो बन कर उड़ तो नहीं गया वो कि हाथी घोड़ा हो गया, पक्षी हो गया कि साहब वो दो रंग मिलाए तो पक्षी बन करके उड़ गया। ऐसा नहीं होता है, जड़ से जड़ ही बना, चेतन नहीं हो सकता है। जड़ अलग है और चेतन अलग है। उसी रंग को पहचानने के लिए साहब ने कहा। और ये सबसे ज़्यादा हमारा मन ही तो रंगों में दौड़ता है। दुकान में जाइए तो दुकान में कपड़े की दुकान अगर है तो दुकानदार ऐसा फैला देता है कि ये कपड़ा तो वो कपड़ा तो कपड़ा, मन जो है यहाँ वहाँ नाचते रहता, पसंद ही नहीं कर पाते किसको लूँ किसको लूँ। और कई माता बहनत होती तो अच्छा वो ब्लाउज और साड़ी सब मैच कराते कराते घंटों बीत जाता है और दुकान से निकलने का नाम नहीं होता। नाराज नहीं होइएगा हमारे लिए, हम लोग को तो सफ़ेद वाले हैं, एक सफ़ेद पहन लो, न बदलना है न कुछ करना है। कुछ लोग कहते हैं साहब जल्दी से तैयार हो जाइए, संत लोग कहते हैं साहब हम लोग तैयार बैठे तो हैं, कोनो टिकुली लगाना है कि आ, को ड्रेस चेंज करना है, बस सफ़ेद पहने हैं बस चल दो, कोई उस तैयारी नहीं है, ना बालों नहीं संवारना है, जैसा है तैसा है। तो सफ़ेद वाले को कोई दिक्कत नहीं है, ना पसंद करना कौन कपड़ा अच्छा सफ़ेद कपड़ा ले आना जो वहाँ नीचे तक पहुँच जाए भाई, नहीं तो घुटने तक ले आओगे तो पहनने लायक नहीं रहेगा। संतों तक कैसे कैसे पहनेंगे, तो कम से कम वहाँ तक ले आओ, सफ़ेद होना चाहिए। तो सफ़ेद हो जाए, ऐसे ही हमारा मन सफ़ेद हो जाए तो बहुत सजना संवरना ना पड़ेगा, बहुत तामझाम नहीं करना पड़ेगा, सीधा सरल बन जाओ। हम लोग सीधा सादा ज़्यादा पसंद करते हैं, टेढ़ा मेढ़ा नहीं पसंद करते हैं। जो रंगीन दुनिया में, रंगीन दुनिया वाले हो तो उनको टेढ़ा मेढ़ा ज़्यादा पसंद होता है। साधकों को, भक्तों को, संतों को टेढ़ा मेढ़ा नहीं पसंद है। जिनको टेढ़ा मेढ़ा पसंद होगा तो बाल कैसा कटाएंगे? वो पहले हिप्पी कट चलता था, एक मैंने अभी अभी देखा है, वो इधर पूरा खाली ऐसे ऊपर ऐसे जहाज जैसे कटिंग किए रहते हैं, पता नहीं को ऐसा कैसा भलवा जैसे दिखता है, हैं? कभी कुछ, कभी बेल बाटम चलता था, कभी छोटे मोहरे वाला चलता था, कभी कुछ चलता था। ते जो जितना टेढ़ा वाला होगा टेढ़ा टेढ़ा काटता। मूछे भी लोग तरह तरह के लगाते हैं, कोई तिरछा काट रहा है, कोई उल्टा काट रहा है। साधु संतों का देखो सरल होते हैं, बढ़ाएंगे तो एक साथ बढ़ाएंगे और कटाएंगे तो एक साथ सफा चट।
तो सरल होते हैं तो सरलता से वो रहते हैं। तो मन हमारा जितना टेढ़ा होता है उतना टेढ़ा टेढ़ा काम पसंद करता है। दूसरे को जानने का प्रयास हम लोग करते हैं, बस अपने भर को जानने का प्रयास नहीं करते हैं। दूसरा हमारे बारे में क्या सोच रहा है, दूसरा क्या बोल रहा है, कोई चर्चा नाम भी कोई सुनाई पड़ गया तो बड़े कान लगा के सुनते, अच्छा मेरा नाम कैसे लिया, मतलब बहुत देर लगा करके मोर नाम कहे लीना, मेरा नाम काहे लिया। अब अच्छा में लिया कि बुरा में लिया कि वो जाने, लेकिन मन हमारा ऐसा लगा रहता है कि वो दूसरा मेरे बारे में क्या कह रहा है, मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं क्या हूँ, मैं की चिंता नहीं है, <clears throat> पर की चिंता लगी रहती है। जिस दिन मैं को हम लोग जानना सीख जाएंगे तो वो बाहर का जानने की ज़रूरतें नहीं पड़ेगी। हम लोग ज़्यादातर दूसरे को सोचते हैं कि अच्छा उसके मन की बात जान जाए, उसके मन की बात जान जाए। आदमी तो यहाँ तक और ज़्यादा पहुँच वाला बनना चाहता है कि हम सभी प्राणियों की बोली भाषा पहचान लें, ऐसा भी हो जाता है। एक भक्त था तो गुरु के दरबार में गया, गुरु की सेवा किया, भक्ति किया, तो गुरु जी उनसे प्रसन्न हो गए। वो थोड़ा दूसरे भाव से सेवा में गया था। गुरु के पास एक विशेष ज्ञान था। क्या ज्ञान था? कि वो सभी पशु पक्षियों की बोली भाषा वो जान लेते थे। दूसरों की गाय क्या बोल रही है, कि भैंस क्या बोल रही है, चिड़िया क्या बोल रही है, वो जानते थे। तो भगत बन करके गया था, वो ज्ञान को जानने के लिए गया था। तो सेवा किया तो संत प्रसन्न होकर के कहे कि, तो उन्होंने कहा गुरुजी वो जो आपका ज्ञान है ना, पशु पक्षियों की जो बोली भाषा है उसको मेरे को सिखा देते। कहे बेटा तेरे काम की नहीं है, उससे कुछ फायदा होने वाला नहीं। कहे नहीं गुरुजी बहुत मन हमको बता दीजिए, सिखा दीजिए। बहुत जिद किया तो गुरुजी ने उनको सिखा दिया, लेकिन सावधान किया कि देखो उसका दुरुपयोग मत करना, उसका दुरुपयोग मत करना। कहे ठीक है गुरुजी। तब वो एक व्यापारी था पशुओं का, तो उनका एक पशुशाला था, उसमें कई प्रकार के पशु, गाय, घोड़े, गधे, मुर्गी, मुर्गा और तमाम। तो ये उनको चारा पानी दिया और सफाई कर रहा था। तो एक मुर्गा बोला दूसरे मुर्गा से कि वो जो गधा है ना गधा, कल को ये मर जाएगा, ये सुन लिया, कल को गधा मर जाएगा, ये सुन लिया। अरे ये तो अपनी भाषा में बता रहा है, गुरुजी ने सिखाया तो ज्ञान वो जान लिया कैसा बोल रहा है। तो दूसरे दिन मर जाएगा ऐसा बोला, तो तुरंत तुरंत में वो लेके बाजार गया गधा को, और गधा को पाँच हजार रुपया में बेच दिया।
अब ये सोच रहा है कि गुरुजी ने जो भाषा बताई वो मुर्गा बोला है सही है कि नहीं है, तो PARAKh रहा तो बेच दिया। तो सचमुच दूसरे दिन गधा मर गया। अब तो बड़ा खुश कि गुरु का ज्ञान जो हमने सीखा वो पाँच हजार रुपये हमको फायदा हुआ, नहीं तो अगर नहीं जान पाता तो गधा मर जाता, पाँच हजार हमारा नुकसान हो जाता। तो दूसरे तीसरे दिन फिर गया तो फिर मुर्गा बोल रहा था, ये जो गाय बंधी ना, बढ़िया गाय दूध देती है, ये परसों को मर जाएगी। अब तो सोचा देखो पहले दिन कहा था गधा मर जाएगा, जरूर मरा, ये गाय जरूर मर जाएगी। फिर बाजार लेकर के गया और उसको बीस हजार रुपया में बेच दिया और सचमुच तीसरे दिन गाय फिर मर गई। वो तो बड़ा खुश कि कम से कम जो बोली भाषा मैंने सीखा तो वो उससे मेरा फायदा हो गया। गाय मर गई तो उसका पैसा मैं पा गया, गधा मर गया उसका पैसा पा गया। अब वो बड़ा खुश था। एक सप्ताह बाद फिर दाना पानी देने गया तो मुर्गा कह रहा था, अरे एक सप्ताह बाद हमारा मालिक मरने वाला है, हमारा मालिक मरने वाला। अब तो बड़ा वो घबराया कि गधा कहा था गधा मर गया, गाय कहते गाय मर गया, तो झूठ तो नहीं हुआ, सच हुआ। तो मेरे को कहा एक सप्ताह बाद मर, जरूर मेरा नंबर लगने वाला। वो दौड़ा गया गुरुजी के पास, गुरुजी बचाइए। अरे हुआ क्या? कहे गुरुजी वो मेरा नंबर आ गया मरने का। तो कैसे जाना? कहे वो मुर्गा बोल रहा था पहले दिन कि वो गधा मरने वाला है, तो क्या हुआ, गधा मर गया, तो क्या किया उसको? उसको मरने के पहले मैंने बेच दिया। फिर तीसरे दिन कहा कि गाय मरने वाली है, तो गाय को भी बेच दिया बीस हजार में। तो कहा जैसा तुमने गाय और गधे को किया वैसा अपने को कर देना, अपने को भी बेच दे। अब कहाँ बेचने वाला है? दूसरे को न जाने तो क्या हर्जा होता है। देखो जान लिए दूसरे की बोली भाषा तो अब कितना परेशान, पहले तो लगा बड़ा अच्छा है, फायदा हो गया, अब अपना नंबर आया तो कितना दुखी हो रहा है। तो हम लोग दूसरे के मन को जानने की कोशिश करते हैं, अपने मन को जानने का कभी प्रयास नहीं किए। थोड़ा अपने अंदर भी तो झांकें कि कैसा मेरा मन है। दूसरे का धन, दूसरे का धन और अपना दुख यही ज्यादा लगता है। दूसरे का धन और अपना दुख यही सबसे ज्यादा लगता है। गुरुदेव जी कई बार कहा करते थे, कई बार जाता था तो कहते थे कि महाराज मैं बड़ा दुखी हूँ, मैं बहुत दुखी हूँ। गुरुदेव जी कहते अच्छा सुन तो लो, सुन तो लो कि क्या दुनिया में बहुत लोग हैं क्या? नहीं महाराज, मेरे जैसा दुखी संसार में कोई है ही नहीं। क्या भगवान राम जैसा दुखी हो? क्या उससे भी ज़्यादा मेरा दुख है। तो गुरुदेव जी कहते थे अच्छा तुम्हारा घर द्वार है कि नहीं? हाँ घर द्वार तो है। खाते पीते हो? हाँ खाता पीता हूँ। तो देखो महाराज राम का ना घर था ना द्वार था, और वो उनको वनवास निकाल दिया गया। वनवास में गए तो भिक्षा करके मांग के नहीं खा सकते थे, नियम था।
भिक्षा नहीं मांग सकते थे, कंद मूल फल खोज खाज करके खा लीजिए, वहीं रहते थे। फिर उनकी आ, महारानी सीता हरी हर ली गई, फिर रावण से युद्ध हुआ। बताओ उतने जैसा दुखी हो, तुम्हारी पत्नी तो नहीं हरी गई है? नहीं महाराज, पत्नी घर में है। तो कहे क्यों ज़्यादा दुखी होते हो, राम महाराज राम से ज़्यादा दुखी नहीं हो। इसीलिए तो दुख भरी कहानी को कहते हैं अपनी राम कहानी भैया अब न सुनाओ, ऐसा कहते हैं ना, अपनी राम कहानी न सुनाओ। राम कहानी के मतलब दुख भरी कहानी। तो हम लोगों का ये ज़्यादातर होता है कि अपना दुख सबसे ज़्यादा लगता है और दूसरे का धन ज़्यादा लगता है। दूसरे के पास हो चाहे ना हो, अरे उसके तो चार चार बेटे हैं और चारों कमाने वाले हैं, महीने की लाखों रुपए आमदनी है, ऐसा कहते हैं। चार बेटे तो चारों कमाते हैं। अरे भाई चार बेटे हैं तो चार बहुएं भी हैं, चार उसके बच्चे भी हैं, सबका खर्चा तो है। जितना आवक होगा उतना खर्चा होता है। अपना भर नहीं दिखता है कि हाँ मेरे भी पांच बेटे हैं तो मेरे भी पांच कमाने वाले हैं, वो नहीं दिखता है, दूसरे का ही दिखता है। तो अपना दुख ज़्यादा लगता है और दूसरे का धन ज़्यादा लगता है। कभी अपने तरफ लौट करके देखे नहीं। इसीलिए सदगुरु संत लोग कहते हैं थोड़ा भीतर झांको, भीतर झांकोगे तो पता चलेगा कि हमारे अंदर कुछ है कि खाली खाली है। दूसरे को जानने का प्रयास होता है। एक संत के पास एक डंडा था, जादूगर वाला डंडा, चमत्कारी डंडा। तो एक उनका शिष्य था, सेवा किया, तो गुरु ने कहा बेटा ये डंडा रख ले तो मेरा कोई काम का नहीं है। कहे गुरु जी डंडा विशेषता क्या है? अरे जिसके तरफ करोगे उसका गुण दोष दिखने लगता है। कहे अच्छा, तो अब वो कहे लेकिन दुरुपयोग मत करना, चेता दिया। लेकिन वो कहाँ मानने वाला, जादुई डंडा पा गया तो नौसिखिया के पास में तो क्या करेगा। जो कोई भक्त मिलने आता गुरुजी के पास, उनके तरफ डंडा घुमा देता, तो दिख जाता भाई अरे ये तो भगत बड़ा बनता है और इसके तो तमाम दोष हैं। वो चला जाता, गुरुजी ये जो बड़का भगत है ना आपका, ये तो उसमें तमाम बुराइयां हैं। अच्छा बेटा ठीक है ठीक है। दूसरा कोई या तो उधर घुमा दे, सबकी बुराई है दिखती उसको। एक दिन तो गजब हो गया, गुरुजी की तरफ ही डंडा घुमा दिया। कहे गुरुजी आप में भी तो अमुक गलतियां हैं। गुरुजी समझते हाँ बेटा तुम ठीक कहते हो, लेकिन मैं उन दोषों को दूर करने में लगा हुआ हूँ। कहे अच्छा बेटा बताओ, डंडा तुमने कभी अपने तरफ घुमाया कि नहीं? कहे गुरुजी अपने तरफ तो नहीं घुमा, तेरा घुमा करके तो देख। अपने तरफ घुमाया तो बिल्कुल बेपिंदी का लोटा, भंगार भरा हुआ। कभी अपने तरफ हम लोग डंडा घुमाते नहीं हैं, हम ही लोग तो हैं, दूसरा कोई चेला नहीं कि जो दूसरे तरफ डंडा घुमाता है। उंगलियां सीधा ऐसे जाती हैं, ये वो ऐसा वो ऐसा, यही दिखता है। अपने तरफ जो तीन है ना, ये देखो तीन, ऐसे करो तो तीन अपने तरफ जाता है। तीन बार अपने तरफ देखें तब कहीं एक बार नंबर लगेगा दूसरे तरफ दिखाने का, अपने तरफ तो दिखता ही नहीं है।
अपने में कितनी बुराइयां भरी है, वो बुराइयां नहीं दिखती है। काम की, क्रोध की, लोभ की, मोह की, राग की, द्वेष की, चिंता की, विकलता की, तमाम ये बुराइयां ही तो है। इसको कभी हम लोग दूर करने के लिए कोई थोड़ा कोशिश किए कि नहीं किए? कभी कोशिश नहीं किए, कभी थोड़ा चिंतन भी नहीं किए कि देखो न, मेरे से गलत बोल निकल गया, मैं दूसरे को थोड़ा सम्मान नहीं कर पाया, ऐसा कभी सोचे? रात में सोएं तो थोड़ा सा चिंतन करें कि आज मैंने क्या-क्या गलती की। बहुत कम लोग हो गए जो ऐसा चिंतन कर पाते। साधु संत हैं वही सिंहावलोकन करते हैं, बाकी को तो कोई ठिकाना ही नहीं है कि कर पाते कि नहीं कर पाते हैं। अगर कर पाएँ तो दूसरे की तरफ देखने का हमको टाइम नहीं बचेगा। सदगुरु KABIR साहब ने कितना बढ़िया कहा है, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोय, जो दिल ढूंढा आपना मुझसा बुरा न कोय। कि हमारे जैसा, अ, कोई दूसरा नहीं मिलेगा। बुराइयां तो सिर से पैर तक भरी ही भरी है, मांजते मांजते धीरे धीरे वो दूर होता है। जो मांजने का काम करेगा वही धीरे धीरे उसका जीवन उज्जवल होगा, जीवन अच्छा होगा। और इसी के लिए ये सत्संग है, उसी के लिए ये आयोजन होता है भक्ति का, कि कुछ भक्ति के रंग में रंगे तो सही। और सदगुरु से ही प्रार्थना करते हैं, हे गुरुदेव हमको भक्ति के रंग में रंग दो, नहीं तो दुनियादारी का रंग तो चढ़ता ही चला जाता है, वो सदैव चढ़ता चला जाता है, कभी उतरता नहीं है। और, अ, साधु संत ही नहीं, बहुत से लोग भी इस भक्ति के रंग में रंगते हैं, लेकिन अपने अपने ढंग से रंगते हैं। और रंगना अच्छी बात है। जितना जितना हमारा मन ज्ञान के रंग में रंगेगा, बाहर का रंग छूटेगा। भक्ति के रंग में नहीं रंगेगा, ज्ञान के रंग में नहीं रही रंगेगा, तो दुनियादारी का रंग तो अप-, वो स्वाभाविक ही चढ़ते जाना। इसलिए संत जन कहते हैं अच्छा सोचो, जो अच्छा सोचता है उसी का जीवन अच्छा बनता है। अच्छा सोचो, अच्छा बोलो और अच्छा करो। जैसा हम बोलते हैं वैसा बन जाते हैं। KABIR साहब ने कहा है, सोई कहंता सोई होगे, तय निकरन बाहर आओ। तुम जैसा सोचोगे, जैसा बोलोगे, वैसा हो जाओगे, क्योंकि मन वैसे वैसे वो चिंतन करने लगता है। जैसे जैसे बोलेंगे, बर्ताव करेंगे, तो मन उसी का बारंबार चिंतन मनन करता जाता है। इसलिए संत जन कहते हैं अच्छा बोलो, यही कर सकते हैं। अच्छा सोचो, कुछ ना कर सके कहते भाई सेवा करो, भक्ति करो, दूसरे की सहायता करो। तो कहते हैं साहब क्या बताएं, हमारे पास धन नहीं है, नहीं तो हम खूब सेवा करते।
हमारे पास धन नहीं है, नहीं तो हम खूब सेवा करते, जो चीज़ है उससे सेवा नहीं करते हैं। आपके पास वाणी बढ़िया है तो वाणी से तो किसी को ठीक से बोलते भी नहीं, आदर भाव नहीं दे पाते, ठीक से बोल नहीं पाते हैं। कम से कम वाणी है तो वाणी से तो सेवा कर दो। वाणी नहीं है आपके पास, मूक के हो, बहरे हो, तब कोई बात नहीं है, लेकिन वाणी तो सबके पास में है। जानवरों पशु पक्षियों के अलावा जितने इंसान हैं सबके पास वाणी है, और वाणी की शक्ति प्रकृति ने हम सबको दी है। ये प्रकृति का बड़ा उपकार मानना चाहिए। सदगुरु KABIR साहब ने कहा कि तीन चीज आदमी के पास मुख्य मिला हुआ है। साहब ने शुरू में कहा, अंतर ज्योति शब्द एक नारी। अंतर ज्योति शब्द एक नारी। सभी मनुष्यों के अंदर में अंतर क्या मिला हुआ है? शब्द एक नारी। अंतर में ज्ञान की ज्योति है, एक शब्द शक्ति है, और तीसरी है नारी शक्ति। पहली शक्ति ज्ञान की शक्ति है, दूसरी शक्ति, अ, शब्द की शक्ति है, और तीसरी नारी की शक्ति है। नारी की शक्ति का मतलब होता है कल्पना करने की शक्ति। अगर कल्पना आदमी न करता तो ये बढ़िया टेंट न बना पाता। कल्पना न करता तो हम अपनी बात कहाँ कहाँ नहीं पहुँचा पाते। कल्पना न करता तो मोबाइल से देश विदेश बात न कर पाते और न आकाश में उड़ पाते। पहले आदमी कल्पना ही तो किया। पहले आदमी कल्पना करता था, पक्षियों को उड़ते देखता था तो मैं भी उड़ूं, ऐसी उसकी कल्पना होती थी। तो दो वैज्ञानिक सोचे कि हम भी उड़ जाएं। कैसे उड़ जाएं? जैसे पक्षी उड़ते हैं, तो बड़े-बड़े पंख बनाए, हाथ में बांध लिए और फिर छत से जा करके वहां से पंख को हिलाते हिलाते कूद पड़े। तो क्या होगा, बैलेंस नहीं बन पाया और वो गिर करके, आ, मरे कि हाथ पैर टूटा होगा कुछ ना कुछ। लेकिन कल्पना थी कि हम उड़ जाएं। अब फिर धीरे धीरे वही कल्पना करते करते धीरे धीरे कुछ ऐसा होते गया कि देखो हेलीकॉप्टर बना, अब विमान बना, अब उसी में चढ़ते हैं। तो कल्पना है तब तो। तो मनुष्य के अंदर कल्पना शक्ति है और शब्द शक्ति है। शब्द शक्ति मतलब बोलने की शक्ति। और हम बोल बोल करके दुखी भी होते हैं और सुखी भी होते हैं। कुबोल बोल दिए तो आदमी दुखी हो जाता है और उसी को सुंदर बोल बोल दिए तो आदमी प्रसन्न हो जाता है। एक ही बात है जिसको साहब ने कहा, एक शब्द गुरुदेव का ताका अनंत विचार, और थाके मुनिजन पंडिता वेद न पावे पार। एक शब्द गुरुदेव का, एक शब्द। कौन सा एक शब्द? एक शब्द क्या है? जिससे हमको संसार में जीने का सलीका आ जाए, वही एक शब्द गुरुदेव का, जिससे हम कल्याण मार्ग में लग जाएं, वही एक शब्द है। वो चोर चाहे चोर हो चाहे संत हो साधु हो, जिनके वाणी वचन से हमारे जीवन में कुछ अच्छा हो जाए। कोई जरूरी थोड़े है कि कोई बच्चा कह रहा है तो उसको बात नहीं मानना है। जिससे हमको ज्ञान हो जाए, बोध हो जाए, वही हमारे लिए अनुकरणीय है। चोर से भी बोध हो जाता है। एक चोर था, तो चोर के घर में एक बार एक संत आए। तो संत आए तो वो चोर का काम है रात में अपना काम करना, सबका अपना अपना टाइम होता है। जो मजदूर होते हैं दिन में काम करते हैं और चोर रात में काम करते हैं। तो चोर उस चोर के घर में संत आए, तो टिक गए संत। तो अब खिलाए पिलाए विश्राम का समय हुआ, तो रात के 10-11 बजे वो व्यक्ति आया जो चोर था। तो उन्होंने कहा कि महाराज जी आप विश्राम पाइए और मैं अपने धंधे में जा रहा हूँ। अच्छा भाई तुम्हारा क्या धंधा है? सब लोग तो दिन में धंधा करते हैं, तुम्हारा रात का क्या धंधा है? तो कहे गुरुजी अब आपसे क्या छिपाना, आप संत हैं और मेरा धंधा है चोरी करने का। अच्छा आप आशीर्वाद दीजिए मैं अपने काम में सफल हूँ। अब संत क्या कहे बेचारे, रात के वो समय 11 बजे कह रहा है कि जा रहा हूँ अपने धंधे में। तो कहे ठीक है भैया जाओ अपने काम में। अब संत विश्राम किए। अब वो सुबह आया काम करके, तो रात भर का काम किया हुआ तो सो गया, अब मिला नहीं। फिर रात हुई तो खाया पिया। अब फिर गुरु के पास जाता है तो गुरुजी पूछते हैं अच्छा सफलता मिली, सफलता मिली? तो चोर ने कहा नहीं गुरुजी आज तो सफलता नहीं मिली, कल जरूर सफलता मिलेगी। आज सफलता नहीं मिली, कल सफलता जरूर मिलेगी। ऐसे रोज रोज रात में जाता, सुबह लौट करके आता, रोज गुरुजी पूछते कि बेटा सफलता मिली? कहे नहीं गुरुजी आज सफलता नहीं मिली, कल सफलता जरूर मिलेगी। बस यही कहता। ऐसे करते करते महीना संत उनके यहाँ रहे और महीना उनको सफलता नहीं मिली, यही कहते रहे। एक महीना बाद संत जाने लगे तो संत ध्यान में बैठे एकांत में, तो उनको मन में हुआ कि देखो चोर एक है, अपने काम में कितना एकनिष्ठ है। कहते आज सफलता नहीं मिली, कल सफलता जरूर मिलेगी। और हम लोग कैसे हैं, ध्यान में बैठते हैं, भजन में बैठते हैं, कीर्तन में बैठते हैं, मन को एकाग्र करने के लिए बैठते हैं, मन बस में नहीं होता है, मन भाग भाग जाता है। तो हम लोग मन से हार जाते हैं, कहते हैं ये मन कभी रुकता ही नहीं है, हार मान जाते हैं। एक चोर है जो लौकिक विद्या जानता है और लौकिक विद्या लौकिक चीज़ों के लिए प्राप्ति के लिए वो लगा, महीना भर लगा रहा, सफलता नहीं मिली, आज सफलता नहीं मिली, कल जरूर मिली। लेकिन आशा, आशामान कितना है, आशा माने कि कल सफलता जरूर मिलेगी। ऐसे कोई साधक हो, संत हो, भक्त हो, अगर अपने ध्येय में लगा रहे तो आज सफलता नहीं मिली, आज मेरा मन बस में नहीं हुआ, तो कोई बात नहीं, कल जरूर मिलेगी। कोई भक्ति करता है तो भक्ति में तुरंत सफलता थोड़े मिल जाती है।
भक्ति में तो बल्कि और बाधा आती है, बाधा बाधा करने वाले होंगे। आपके घर के ही लोग बाधा करने वाले होंगे, बाहर को छोड़ दीजिए। बाहर के लोग बाधा थोड़े करते हैं, घर के लोग ज़्यादा बाधा करते हैं। कोई कहेगा हाँ बड़ा पुजारी बना है, बड़ा पुजारी बना है, उसको व्यंग करते हैं, बड़ा दो दो घंटा पूजा करता है। ऐसा घर के लोग ही उसको उलाहना देने वाले होते हैं, तो उनको उधर ध्यान न दें। अगर मन को देखना है तो लगे रहें। तो चोर भी अगर कोई अच्छी बात कहता है, चोर से हमको सीख मिल जाए तो क्या पूछना है। तो ऐसे व्यक्ति कोई भी हो, चोर हो, बच्चा हो, नाबालिग हो, कोई भी हो, जिससे हमको बोध हो जाए, वही हमारा असली गुरु है। गुरु वह है जो हमारे अहंकार को झुका दे। गुरु वह है जिसके आगे हम झुक जाएं। जल्दी आदमी झुकता कहाँ है? केवल एक मौत है, मौत को छोड़ करके कोई जगह झुकना ही नहीं चाहता है। मौत के सामने आदमी नतमस्तक होता है। और गुरु वह है जो उसके अहंकार को झुका देता है। गुरु के पास से आदमी जाकर के झुकता है, और कहीं झुकना थोड़े चाहता है। चाहे जितना धनवान हो, चाहे विद्वान हो, वो जल्दी झुकना नहीं चाहता है, क्योंकि अहंकार झुकने नहीं देता है। रावण था तो रावण कहता था कि मैं टूट सकता हूँ लेकिन झुक नहीं सकता हूँ। और उनका बड़ा संकल्प था। तीन संकल्प उसके कहते हैं कि सोने, अ, सोने में सुगंध ला दूंगा, सोने में सुगंध ला दूंगा, और समुद्र के पानी को क्या कर दूंगा, मीठा बना दूंगा। ऐसा संकल्प। एक संकल्प और, कौन सा संकल्प? स्वर्ग तक, स्वर्ग तक सीढ़ी बना दूंगा ताकि सब लोग जाएं। ये महात्मा लोग कहते हैं, अरे भाई स्वर्ग में जाना बड़ा मुश्किल है, मैं सीढ़ी लगवा दूंगा ताकि सब लोग स्वर्ग में जाने लगे। लेकिन तीनों कामना पूरी हुई क्या? एक को नहीं हुई। रावण जैसा आदमी के तीनों कोई संकल्प नहीं पूरा हो पाया, और हम लोग सोचते कि हमारा संकल्प पूरा हो जाएगा। झुकना नहीं चाहते हैं। अरे गुरु के पास झुकेंगे तो सभी मनोकामना पूरी होगी। जिसका मन बस में होता है ना, उसका सब अपने आप पूरा होता है। और KABIR साहब ने कहा है कि जिसका मन बस में हो जाए उसके जैसा राजा बादशाह तो कोई है ही नहीं, कोई राजा बादशाह नहीं है। सबसे बड़ा शहंशाह तो वही है जिसका मन अपने बस में है। किसे कहते हैं मेरे इतने फौज पकड़ हैं, इतने सोना चांदी है, इतने धन दौलत है। संत कहते हैं ये तू तो मेरी दासी का दास है, दास, मेरी दासी का दास है। कैसे दास है? कि जो जिसको माया मान रखे हो, धन संपत्ति मान रखे हो, वो मेरी दासी है और तू उसका दास है।
धन, धन संपत्ति साधु का, महात्मा का वो दास है और उसके दास तुम बने हुए हो। तो बताओ, संत को कोई चीज चाहिए ही नहीं तो उसको क्या कोई रोक सकेगा? जिसको कुछ ना चाहिए सोई शानपति सा। ये संत जन चीजों की मर्यादा करते हैं, लेकिन उसके ऊपर माया चढ़ नहीं पाती है। म-, माया सदैव वो पैरों के नीचे रहती है। एक, एक मज़ेदार घटना आपको सुनाऊं। हम लोग गुरुदेव जी के साथ में कलकत्ता गए थे, श्री प्रेम प्रकाश जी के यहाँ। शायद राम साहब भी रहे, उतना ख्याल नहीं है कौन सन की बात है। तो वहाँ गुरुदेव जी की पुस्तकें रहती थी, तो धर्मतल्ला मैदान में रविवार को सत्संग होता था, तो वहाँ पुस्तकें भी जाती थी। तो पुस्तकें कुछ बिकी और कुछ गुरुदेव जी को चढ़ावा हुआ, तो पैसे आते थे। तो हम शायद वो गिन रहे थे, ठीक कर रहे थे। तो पंखा चल रहा था, गर्मी का दिन था, तो बार बार पैसा उड़ जाए। तो हमने पैसे को ऐसे पैर पर ऐसे दबा करके उसको रखा, उड़ने ना पाए। इतने में प्रेम प्रकाश जी आ गए, वहाँ के भक्त, बड़े अच्छे भक्त, बहुत लोग जानते भी होंगे, और धनी मानी सेठ जी। तो आ करके कुर्सी पर बैठे, तो हम ऐसे पैर से नोट को दबा करके ऐसे गिन रहे थे। तो बड़े विनोदी भाव में उन्होंने कहा कि संतों के चरणों के नीचे ही माया रहती है, हम लोग के तो सिर पर चढ़ती है, केवल संतों के पैर के नीचे ही ये माया रहती है। बताओ, आप लोग पैसे को पैर से दबा करके रखते हैं क्या? कोई नहीं दबाता है। जितने सब व्यापारी बैठे सब बड़े माथा चढ़ाएंगे, और दीपावली के समय होगा तो क्या पूछना है। वो घर से बाहर से वो छोटा-छोटा पैर बनाते हैं। मैंने कई जगह देखा, लीप पोत करके वो छोटे-छोटे लक्ष्मी का पैर बनाएंगे, और वो मुख्य अपना जो कक्ष रहेगा पूजा से वहाँ तक लेके जाते ताकि लक्ष्मी आए। तो लक्ष्मी को पैर से कोई दबा करके नहीं रखता है। लेकिन उन्होंने विनोद में कहा कि संतों के चरणों के नीचे ही माया रहती है और हम लोग के ऊपर तो वो सिर के ऊपर चढ़ती है। तो मेरी उसमें कमी रही होगी या गलती रही होगी, भाई पैर से नहीं दबाना चाहिए, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं कहा। उन्होंने थोड़ा विनोद भाव में कहा, और उनकी बात सही भी है। मैं तो छोटा बच्चा था उस समय, सीखता पढ़ता था, लेकिन अब उड़ रहा था तो दबा दिया पैर से। तो लेकिन उन्होंने सही बात कही कि जो संत होते हैं तो माया के पीछे दीवाने थोड़े रहते हैं, जो त्यागता है उसके पीछे पीछे और दौड़ती है। तो संतों का जो उपदेश है कि ये माया को अपने वो वश में रखते हैं, मन उधर जाता ही नहीं है, सहज उपयोग हो गया। जो चीज़ें हैं वो माया थोड़े बनती है, उनकी आसक्ति हमारे लिए माया बनती है। रुपया, पैसा, धन दौलत, ये सब काम की चीज़ है, संत कभी नहीं कहते कि इसका आ, कोई उपयोग नहीं, उपयोग है, लेकिन उसकी अपनी मर्यादा है। मर्यादा में रहे तो अच्छी बात है, अगर मर्यादा को तोड़ दे तो वो फिर दूसरे भाव वाली हो जाती। इसलिए संत अपनी मर्यादा में रहते हैं, दूसरे को मर्यादा की बात बताते हैं ताकि जीवन अच्छा बने, जीवन अच्छा बने, यही कामना करते हैं। स्वयं का जीवन अच्छा रहता है और अच्छे का उपदेश करते हैं, क्योंकि जिसके पास जो होता है उसी का वो उपदेश करते हैं। और यही चाहिए, हम अच्छा रहेंगे तो अच्छी बात बताएंगे, हमारे मन में बुरा भाव तो वही बुरा ढकेलते जाते हैं। इसलिए ये थोड़ा सा संकल्प भाव होना चाहिए कि मेरा मन अच्छा हो, गुरु के पास जाएं तो गुरु से यही एक सीख मांगे, यही एक वंदना करें कि हे गुरुदेव, हमको अपने ज्ञान रंग में हम सबको रंगे, ताकि आपका ज्ञान रंग हमारे जीवन में फले फूले और मेरा जीवन भी ज्ञानमय हो जावे। यही मैंने कुछ बातें कही और कुछ देर अपनी बातें मैंने रखी।
साहब जी आने वाले हैं, वो बोले, वो बोले आने वाले हैं।
हैं? थोड़ा एक आध दो भजन सुना दीजिए। साहेब बंदगी साहेब बोलो सदगुरु KABIR साहेब की, संत समाज की, भक्त समाज की।
जय जय की जय।